करोना बिमारी से बचने के लिए 21 दिनों की लॉकडाउन के बाबजुद मामले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं ऐसे में सरकार के दोरा भी देश में लॉकडाउन आगे बढ़ाने के लिए बिचार किया जा रहा है हमिर्प में लॉकडाउन और कर्फ्यू को आगे बढ़ाया जाने को लेकर लोगों से इस वारे में चर्चा की गई जिसमें अधिक्त लोगों ने कोरोना बीमारी से बचाब के लिए लॉकडाउन को बढ़ाने का समर्थन किया है सुनील सिंग का कहना है कि सरकार को करोना वाइरस के लिए लगाएगे लॉक्टाउन की अब दिकोब बढ़ाया जाना चाहिए ताकि करोना वाइरस पूरी तरह से मिट जाए स्थानी सबजी पिकरेता बंटू का कहना है कि अभी तक करोना विमारी पूरी तरह से खतम नहीं हुई है इसलिए लॉक्टाउन को आगे बढ़ाया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि सरकार को 14 प्रैल के बाद लॉक्टाउन को जारी रखना चाहिए बही बुदी सिंग का कहना है कि करोना संक्रम्न बढ़ रहा है तो लोगडाउन और कर्फ्यू जारी रहना चाहिए ताकि जड़ से ही करोना को खतम किया जा सके यूबकार्तिक का मानना है कि लोगडाउन की अब्दी को बढ़ाया जाना चाहिए क्योंकि करोना बिमारी बढ़ती जा रही है सलूचना देवी ने बताया कि हिमाचन में करोना के केस बढ़ते जा रहे है इसलिए अभी 14 अपरेल से भी आगे लोगडाउन को बढ़ाया जाना चाहिए